हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आप भी सैमसंग का फ़ोन यूज़ करते हो और आपका नोटिफिकेशन बार आ नहीं रहा, नीचे नहीं हो रहा, दिक्कत आ रही है, तो इसको ठीक कैसे करना है आइए जानते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में जो सेटिंग्स है उसे चालू करना है। यहाँ पे अब आपका काम नहीं कर रहा तो आपने कई सारी चीज़ें कर ली होंगी, तो मैं आपको एक सिंपल तरीका बताता हूँ। यहाँ पे आपको सेटिंग नहीं, प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाइए, यहाँ पे आप सर्च करिए M I control centre. M I control centre आप सर्च करिए और इसको यहाँ पे आप इंस्टॉल कर लीजिए। ये वाला एप्लीकेशन ध्यान से देखिए, मैं पास से दिखाता हूँ, देख सकते हो। इसको इंस्टॉल कर लीजिए और इंस्टॉल करने के बाद इसे यूज़ कैसे करना है मैं आपको समझा देता हूँ। इससे क्या होगा कि हमारे फ़ोन में जो कंट्रोल पैनल यानी नोटिफिकेशन बार जो नीचे करते हैं ये काम नहीं कर रहा, तो ये हट के नया आ जाएगा। बेसिकली हम इसको सही करने वाले हैं एक अलग तरीके से। तो करीबन दस एम बी का एप्लीकेशन है ये, तो हम इसको इंस्टॉल होने देते हैं। इसको फिर पूरी तरीके से यूज़ कैसे करना है बताता हूँ मैं आगे, वीडियो में बने रहिएगा, छोड़ के मत जाइए वीडियो। तो ये इंस्टॉल हो चुका है, फिर आप इसे ओपन कर लीजिए। सिंपल है, ओपन करिए, थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पे हो सकता है कि आपको कोई ऐड देखने को मिले या थोड़ी देर लगे अगर आपका फ़ोन स्लो है तो। तो मेरा फ़ोन बहुत पुराना है, करीबन चार साल हो गए फ़ोन को मेरे, तो इसकी वजह से थोड़ा हैंग कर रहा है फ़ोन मेरा। तो ऐड आ गई है तो ऐड को कट कर देते हैं यहाँ पे हम और इसे क्लोज़ कर देते हैं ऐड को। ऐसा पेज आएगा, सबसे पहले इसे चालू करिए, अलाउ करिए। यहाँ पे मिलेगा एक्सेसिबिलिटी, इस पर एक्सेप्ट करिए इसको। आपको यहाँ पे एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा एक्सेसिबिलिटी, इस पर टच करिए, एक्सेप्ट करिए। एक्सेप्ट करने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे इंस्टॉल सर्विस, इस पे आइए। आपको मिलेगा यहाँ पे एम आई कंट्रोल सेंटर, इसको सिलेक्ट करें, इसे चालू करें। इसको ऑन मत करिएगा, इसे आप अलाउ कर दीजिए, चालू कर दीजिए, बैक करिए। फिर एक और पेज है यानी ये वाला, इसे भी चालू कर दीजिए और नीचे आइए, आपको मिलेगा एम आई कंट्रोल सेंटर, इसे ऑन करिए, अलाउ करिए। सेटिंग कंप्लीट लगभग हो चुकी है, इसे बंद कर दीजिए और आप इसे यूज़ करिए आसानी से। देखिए अब हमारा ये चेंज हो गया, शायद आपके में काम नहीं कर रहा था तो ये काम करने लग जाएगा। तो ओके करते हैं हम इसको, ओके करते हैं। ओके करने को कहेगा तीन चार बार ओके कर दीजिएगा और आपका ये काम करने लग जाएगा अगर काम नहीं कर रहा था तो। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।